दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए भारत की यूवा पीडी एक ऐसे दोर में है जहां वो जॉब सीकर की मेंटालिटी से निकल कर जॉब क्रियेटर बनना चाहती है अपना खुद का बिजनिस टार्ट करके आप ना सिर्फ सेल्फ सफिशन बनते हैं बलकि आप दूसरों को भी रोजगार का अफसर दे पाते हैं आ आईए जानते हैं कि Alminium Foil Rewinding बिजनिस शुरू करने के लिए आपको कितना investment, area, machine और labor के जरूरत पड़ेगी आज हम बात करने वाले हैं Alminium Foil Rewinding मशीन के बारे में इस मशीन का काम यह होता है जंबो रोल को छोटे रोल में convert करना आपको एक Alminium Foil Rewinding मशीन लगाने के लिए 500 स्क्यार फिट एरिया की जरूरत है और इसी एरिया के अंदर आप अपना raw material भी रख सकते हैं, machine भी रख सकते हैं और आपका finished product भी इसी जगह के अंदर आ जाएगा और कोई खास civil work की इसमें जरूरत नहीं, आप किसी भी ground floor पे, first floor पे भी इस मशीन को लगा सकते हैं और आप किसी shed में भी लगा सकते हैं, कहीं भी आप इस मशीन को लगा के अपना वेपार चालू कर सकते हैं हमारे पास जो almonium foil winding machine है, उसकी कीमत है 3,00,000 रुपे, प्लस 18% GST, transportation cost अलग से आपको देनी होती है इस मशीन को चलाने के लिए एक skilled operator की जरूरत होती है, और एक helper की जरूरत होती है skilled operator का काम ये है, कि वो machine को चलाता है, रन करता है, और जो helper का काम है, उसको pack करना है रोल तयार होने के बाद, helper उस रोल को box के अंदर pack करना है हम बात करते हैं raw material की, आपको raw material में aluminium foil jumbo roll चाहिए, core चाहिए, rewinding के लिए और packing के लिए आपको box चाहिए aluminium foil jumbo roll जो है, market में आपको kilo के हिसाब से मिलता है, एक kilo की कीमत है तकरीबन 200 रुपे kilo with GST इसमें GST जो है वो 18% लगता है, for example, 215 रुपे kilo अगर आपको मिलता है तो plus 18% GST, तकरीबन 254 रुपे kilo के आसपास इस business को चालू करने के लिए आपको तकरीबन 5 रुपे की ज़रूरत होगी, जिसमें machine प्लस आपका raw material दोनों चीज़े उसमें आ जाएंगी electricity consumption के अगर बात करें तो तकरीबन machine का load है एक kilo watt electricity power consumption आपको तकरीबन 2.5 kilo watt की इसमें ज़रूरत होगी बाकि अगर आप अगर आप अल्मुनियम फॉयल रिवाइंडिंग machine लगाते हैं तो इसके साथ आपको और किसी machine के आवश्यक्ता नहीं है जालू करने के लिए आपको GST नंबर की ज़रूरत होगी और बाकि किसी और अदल लैसेंस के आपको ऐसी कोई खास ज़रूरत नहीं है machine के उपर अल्मुनियम फॉयल रोल बनाने के लिए सबसे पहले हमें machine के उपर अल्मुनियम फॉयल जंब रोल को लोड करना है फिर हमें machine के उपर core को रखना है, core रखने के बाद machine को हमने स्टार्ट करना है स्टार्ट होने के बाद rewinding automatically start हो जाती है जब rewinding finish हो जाती है तो हमारे को core को machine के उपर से हटाना है और machine के अंदर हमने blade fix कर रहा है वहीं से उसको cut कर देना है और उसको tape लगा के box के अंदर रखके pack कर देना है